हेलो दोस्तों, आप लोगों ने एक बुक का नाम सुना होगा जो इतनी फेमस बुक है। ना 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 ना, Rich Dad Poor Dad की बात नहीं कर रहा हूँ, वो तो है ही। एक और बुक है जिसने भी तहलका मचा रखा है। अपने आप में ये सारी जो किताबें हैं एक तरह से है, you know, Bhagavad Gita की तरह है, जितनी बार पढ़ेंगे नई नई चीज़ मिलेगी और रिलेवेंट चीज़ मिलेगी। तो मैं अगेन Psychology of Money वाली बुक लेके आ रहा हूँ और उसमें एक पॉइंट देने वाला हूँ जो बहुत फेमस वर्ल्ड के रिनाउंड इन्वेस्टर हैं, उनके बारे में कुछ फैक्ट एंड फिगर्स जो आपकी आंखें खोलेंगी। ये जो फैक्ट एंड फिगर्स है ना, ये कई कई बार हमें मोटिवेट करती हैं, कई कई बार हमें सीख देती हैं, कई कई बार हमें जगाती हैं। तो क्या आप लोग कभी-कभी ऐसा फील करते हो कि जो आप लाइफ में कर रहे हो that is that may not be according to your plan? आपको कई बार लगता होगा कि यार अपने बच्चे को आप बड़े नहीं कर पाए क्योंकि आप होते ही नहीं हो, घर पे नहीं होते हो, आपका बच्चा कब बड़ा हो गया आपको पता नहीं चला। एटलीस्ट ख़ास तौर पे वो लोग जो चालीस, फोर्टीज़ एंड फिफ्टीज़ में हैं। कई बार आपको लगता है कि वर्ल्ड घूमने जाना चाहिए, पूरे विश्व का भ्रमण करें, but you don't have money. कई बार आपको लगता है कि यार अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए, but you have to do work, आपका प्रेशर है क्योंकि आप छुट्टी ले नहीं सकते। ये सारी चीज़ें फाइनेंशियल फ्रीडम पे आती हैं। तो मैं बहुत सारी फाइनेंशियल फ्रीडम पे वीडियोस बनाता रहता हूँ एंड सब्सक्राइबर कम है, लेकिन मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा इसको रेगुलरली देखें, आप प्यार दें, बिकॉज इसमें आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा। क्योंकि मैं ऐसे ये Investment वो Investment प्योरली उस पर नहीं वीडियो बनाता हूँ। मैं एक normal how to invest, how to you know grow your money, money के ऊपर, Finance के ऊपर और नॉर्मल टॉक के ऊपर, प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर मैं ज़्यादातर वीडियो बनाता हूँ। हालांकि इस वीडियो को मैंने रेस्ट्रिक्ट नहीं किया है, कहीं भी और भी निश में मैं काम कर सकता हूँ, लेकिन मेज-, मेजरली यही करता हूँ। तो ये, तो ये जो, अ, Psychology of Money है, ये जो बुक है, timeless lessons on wealth, greed and happiness, इसका टाइटल है, इंटरनेशनल बेस्ट सेलर है ये, मॉर्गन हाउजल की ये बुक है। और ये बुक के अकॉर्डिंग मैं आज दो लोगों की बात करने वाला हूँ और वो हैं वॉरेन बफे साहब, जिनको हर कोई जानता है, 93 इयर्स के आसपास इनकी उम्र है। दूसरी मैं बात करने वाला हूँ जिम सिमोन्स की। दोनों लोग पे मैंने वीडियो बनाया है, वो वीडियो जरूर देखिएगा, दोनों की इन्वेस्टिंग स्ट्रेटजीज। वहाँ पे जो मैंने फैक्ट एंड फिगर, फिगर दिया था वो एवरेज दिया था, यहाँ पे थोड़ा सा और ज़्यादा देता हूँ क्योंकि जो वॉरेन बफे साहब हैं वो करीब करीब 22% अपना एनुअल जनरेट करते हैं। वहाँ मैंने 20 बोला था क्योंकि एक नॉर्मल वे में मैंने बोला था, और वो जिम सिमोन्स 40 बोला था, और ये लगभग लगभग 1988 से 66% का, अ, रिटर्न जनरेट करते हैं। 66% का रिटर्न का मतलब हुआ कि आप लगभग लगभग एक साल से थोड़ा ज़्यादा, डेढ़ साल से भी कम टाइम में अपने पैसे को लगभग लगभग डबल कर लेते हो। अब आप सोचो कि एक बंदा कैसे मार्केट से क्वांटिटेटिव Finance, जो मेरी अपनी डिग्री है बेसिकली, अ, उससे वो मैथमेटिशियन थे, कैसे अपने पैसे को डबल कर लेते हैं। लेकिन फिर भी वॉरेन बफे के पास जो वेल्थ है वो उनसे कहीं ज़्यादा है। इन दोनों का एक डिफरेंस है। वॉरेन बफे साहब अपनी Investment Strategy जर्नी को 10 साल से स्टार्ट कर दिए। 10 साल से उन्होंने अपनी Investment Strategy स्टार्ट की।
और वो अभी मैं पूरा फैक्ट एंड फिगर दूंगा जो आपकी आंखें बिल्कुल वाइड हो जाएंगी सुन के। वॉरेन बफे साहब 10 साल से शुरू करते हैं, जिम सिमोन साहब 50 साल की उम्र से शुरू करते हैं। और ये डेटा मैं इसी बुक से, Psychology Psychology of Money की बुक से ले रहा हूँ। पेज नंबर भी मैं बता देता हूँ, 49 पेज से मैंने ये डेटा लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो डिफरेंस है लेंथ का, लंबाई का, यानी समय का, वो इतना ही इंपॉर्टेंट है कि एक बंदा सिर्फ 22% का एनुअल रिटर्न लेने के बाद भी जो 66 उससे 3 गुना ज़्यादा रिटर्न ले रहा है, उससे उसका वेल्थ कई कई गुना ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा है। तो आज हम लोग बात करते हैं, लगभग 2000 से ज़्यादा किताबें लिखी जा चुकी हैं वॉरेन बफे साहब के ऊपर। एक कोट मैं बता रहा हूँ, as I write this Warren Buffett write this book, Warren Buffett's net worth is 84.5 billion. उनका 84.5 बिलियन वर्थ है। 84.5 बिलियन, मैं आप लोगों को करेक्ट कर दूं जिन लोगों को बिलियंस डॉलर का अंदाज़ा नहीं है, एक बिलियन डॉलर का मतलब होता है लगभग लगभग अगर डॉलर को मैं इंडियन रूपी में 80 रुपीज़ मानूं तो 8000 करोड़ रुपया, 8000 करोड़, अगर 84 रुपीज़ मानूं तो 8400 करोड़ रुपया एक बिलियन डॉलर का। और उनका जो वर्थ है 84.5 बिलियन डॉलर। अब of that 84.2 billion was accumulated after his 50th birthday. 84.5 में से 84.2 यानी लगभग पूरा का पूरा उनके 50वें बर्थडे के बाद एक्युमुलेट हुआ, यानी उनके पास आया 50वें बर्थडे के बाद। अब जरा सुन लीजिए, 81.5 billion comes after he qualified for for social security in his mid sixties. उसमें से भी 81.5 यानी लगभग पूरा ही अगेन बिलियन उनका सिक्सटीज़ के एज में मिला बना, जो अभी का उनका जो 84.5 है। ये फिनोमिनल इन्वेस्टर्स हैं, कोई नहीं, इनको सब जानते हैं। He had started investing in his thirties and retired in his age sixties. तीस से उन्होंने प्रैक्टिकली Investment स्टार्ट किया ऑफकोर्स मार्केट में। उसके बाद सिक्सटीज़ में इन्होंने अगर ये रिटायर ले लिए होते तो इनका जो आज आप वर्थ देख रहे हो कुछ भी नहीं बचता। ये जो 81 पॉइंट जो इनका मैंने अभी भी बताया 81.5 आउट ऑफ 84.5 वो तो 60 के बाद आया है। अगर वो 60 में रिटायर हो लिए होते तो क्या ये पैसा उनका आता? उनके पास Buffett began serious investing when he was 10 years old. By the time he was 30 he had net worth of 1 million. वो 10 साल से स्टार्ट किया उन्होंने, जब 30 साल के हुए ना तो उनका जो पूरा वर्थ हो गया वो 1 मिलियन। अभी अगर हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट करें तो it was 9.3 million adjusted for inflation. मतलब 30 साल के होते होते उनके पास 9.3 मिलियन डॉलर हो गया था। आप लोगों में से किसके पास 9.3 मिलियन डॉलर है?
एक मिलियन डॉलर का मतलब 10 लाख डॉलर और 9.3 मतलब 93 लाख डॉलर, और एक डॉलर को आप 80 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आप सोच भी नहीं सकते इतना पैसा वो 30 इयर्स में हो गए। What if he was a more normal person spending his teen and twenty, teen and twenties exploring the world and finding his passion, and by the age 30 his net worth was say $25,000. Writer ने कहा अगर वो मस्ती कर रहे होते हैं, इधर उधर घूम रहे होते हैं, अपनी यू नो यंग एज को एंजॉय कर रहे होते हैं, तो 30 साल की उम्र में उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस हज़ार डॉलर होता। और उसके बाद जब उन्होंने सीरियसली इन्वेस्ट किया तो 9.3 मिलियन डॉलर था उनके पास। सीधा डिफरेंस। कई बार कई लोग डिबेट कर सकते हैं, यार फिर तो मस्ती ना करें, पैसे के पीछे भागें। बिल्कुल आप मस्ती करो, यू शुड हैव बैलेंस। और जितने भी वर्किंग प्रोफेशनल हैं, जितने भी लोग इस टाइम काम कर रहे हैं, उन्हें पता है कि अगर फाइनेंशियल सिक्योरिटी है तो मस्ती तो किसी भी, तो मस्ती तो किसी भी एज में हो सकती है। पैसे को सीरियसली लो, तभी आप लाइफ में बहुत ज़्यादा अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर पाओगे। उसके बाद आ जाते हैं उनका जो वर्थ है 84.5 बिलियन, वो आज की डेट में अगर वो उसी तरह से मस्ती कर, कर रहे होते हैं और उसी पैसे को नॉर्मल तरीके से इन्वेस्ट कर रहे होते तो 11.9 मिलियन होता। मिलियन और बिलियन में डिफरेंस आपको पता है हज़ार गुना का होता है। Uh, effectively, all the Warren Buffett's financial success can be tied to the financial base he built in his, uh, pubs. Effectively, all of Warren Buffett's financial success can be tied of financial base he built in during his younger age and the longevity he maintained in his geriatric years. His skill is investing, but his secret is time. उनका स्किल जो था इन्वेस्टिंग का था, बट असली सीक्रेट टाइम का है, समय के साथ एंट्री का है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, एक जिम सिमोन साहब हैं, आ, वो हेज फंड उनका रिनेसेंस टेक्नोलॉजीज के ओनर हैं। उनके बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, उनके, उनका मैंने प्रोजेक्ट भी किया है अपने मास्टर्स में, जो IIT Kanpur से मैंने मास्टर्स किया है, आ, और वो quantitative finance and risk management में किया था, तो इनके ऊपर मैंने प्रोजेक्ट किया था। तो ही compounded money at 66% annually since 1988। 1988 से कंपाउंड कर रहे हैं, लगभग लगभग 66% इनका कंपाउंडिंग रेट है और no one comes close to his record आज की डेट में, जबकि वॉरेन बफे साहब, बफे साहब तो सिर्फ बाईस परसेंट करते हैं। Simon's net worth as I write is 21 billion. He is, and I know how ridiculous the sound gives the number we are dealing with, 75% rich, less rich than Buffett. तो बेसिकली, uh, केवल 21 बिलियन उनका, uh, वर्थ है और, uh, वॉरेन बफे साहब का 84.5, तो लगभग लगभग 75% ये वॉरेन बफे साहब से कम है। प्रॉब्लम है जिम सिमोन साहब ने 50 साल की उम्र में एंट्री रखी थी और वो कितने यंगर एज में स्टार्ट कर दिया था। ये डिफरेंस होने की वजह से जिम सिमोन साहब 1/3 अपना इन्वेस्टिंग आउटकम ले रहे हैं, उसके बाद भी उनका जो वर्थ है 75% ज़्यादा है। अब चलिए कंपेयर करते हैं। अगर, आ, एक, एक और डेटा देता हूँ। Jim Simons had earn his 66 annual percent for the 70 years span. अगर जिम सिमोन साहब 70 साल, जैसा वॉरेन बफे साहब लगभग 70 साल के स्पैन पे इंजॉय कर रहे हैं अपने, अगर जिम सिमोन साहब ने सत्तर परसेंट, सत्तर साल तक 66% अगर अपनी एनुअल इनकम को कंपाउंड किया होता तो उनके पास आज जो वर्थ होता 63 quintillion 900 quadrillion 781 trillion 780 eighty billion and 748 million 160,000 dollars होता। यू कांट इमेजिन इवन, सोच भी नहीं सकते, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को जोड़ लो उससे भी ज़्यादा। These are ridiculous impractical numbers, ऐसा लग रहा है। The point is that what seems like small changes in growth assumptions can lead to ridiculous impractical numbers. ये हमें ऐसा लगता है क्योंकि आपको अगर बोला जाए कि आठ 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 दस बार आप जोड़ दो तो आप बोलोगे 80 हो गया, और आठ इंटू आठ इंटू आठ, eight into eight into eight into eight को अगर मल्टीप्लाई किया जाए 10 टाइम्स तो आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा, आपको लगेगा कितना होगा यार, फिर कैलकुलेट, फिर कैलकुलेटर उठाओगे। तो यही होता है पावर ऑफ compounding. तो कभी भी आप अगर सोचते हो कि, अ, यू नो कैसे स्टार्ट किया जाए, कैसे, कैसे हम इतना पैसा बना पाएंगे, हमारी सैलरी तो कम है, हमारे पास तो अर्निंग कम है, इन सब का तरीका है कि इट्स नेवर लेट। मैं बहुत सारी बातें बताता रहता हूँ, हमेशा स्टार्ट करो, छोटी-छोटी चीज़ों को जोड़ो, छोटी ज़मीन खरीद लो, छोटा सोना खरीद लो, कहीं पैसे डाल दो, ऐसी जगह डालो जो बढ़े, ऐ-, ऐसी चीज़ खरीदो जो आगे लेके जाए आपको। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो ड्रेन करे पैसे को। ज़मीन Investment बहुत अच्छा Investment हो सकता है, बट सोच समझ के करना पड़ेगा। मे बी आपके पास उतना पैसा ना हो सिटी में ज़मीन लेने का, तो आउटस्कर्ट में किसी भी टाउन की आप ज़मीन ले लीजिए। आप, अ, Share में कोई अच्छा Stock थोड़ा स्टडी करिए, टाइम बिताइए, वहाँ से Stock ले लीजिए, and all will help you. So it was all, thank you very much. I hope इससे थोड़ा आप मोटिवेट होंगे और कुछ ना कुछ अच्छा करेंगे। Thank you very much, bye bye.